दोस्तो कैसे आप आई हो, बहुत अच्छी होंगा। दोस्तो स्वागता है आपका मेरे इस चने Quindi से दोस्तों मैं आज आपके सामने एक नहीं कहानी लेकर फिर से उपसे दो कहानी है जब पहला लोगडाउन लगा था यह कहानी उस समय की है जब लोगडाउन के दोरान मैं घर पे थी अब यह सोच रहूंगे मैं तो घर पे रहती हूं लेकिन मैं घर पे नहीं रहती दोस्ते मेरी एक दुकान थी लोगडाउन से पहले जब पहला लोगडाउन लगा था जब यह करोरा वारे स्टार्ट ही हुआ था और उसके बाद लोगडाउन लगा था मेरी एक दुकान थी ज सारा काम करते, तरह तरह की डिश ट्राए करती, और मेरे ह Państ्पन तो कुछ काम नहीं करते दी, सब जितने ही हस्पनEr है सब अगर आ ने सबने दो pulut, काम किया, देंकि मैं इतनी सिरभी कि सारे दिन किछन में लगही रहती थी, तीन टैम कै चार कला कुछ बनते था, दो टाइम खाना एक टाइम नासता और श्राम का कुछ ना कुछ अलग अलग बनता था मेरे लिए तो लोगडाउन था ही नहीं मैं तो और भी जादे काम कर रही थी चलो यह बात छोड़ो मैं लोगडाउन की बात करती लोगडाउन में जब हम सब लोग घर पे बैठे हुए और हम हर कोई बैठा था कितने को परिषानी जिलने पड़े जो हम से चोटे लोग है, जो गरीब लोग है, उनका क्या हल हुआ हुआ होगा यह सोचने वाली बात है, कितने दुखी थे हर कोई दुखी था हम लोग तो फिर भी थोड़ा बात खा रहे हैं, कुझारा तो हम जैसे लोगों का मुश्किल हो जाता क्योंकि जब इंकामी नहीं होंगे लोग कितने दिन बैठ के खाएगा। परिशानी तो हम लोगों को भी हो रही थी, लेकिन हम लोग ऐसे थे, खा पी तो रहे थे, जितना था उसमें, चाहे हमने अपने पैसा खतम कर दिया, भूके मरने की नौबर तो नहीं आई थी, लेकिन जो रोज का कमाते और खाते थे, उनका बहुत बुरा हल था, मैं अपने बालकोनी में खड़े को देखती थी, लंबी-लंबी लाइन लगी रहती थी, लोगों ने लंगर लगाया था, मुझो ऐसा लगता था, मैं क्या करूँ, फिर मेरे दिल में एक ख्याल आया, कि मेरी दुकान तो बंद हो गी है, मेरे दुकान में राशन पानी बहुत पड़ा लगावाथा, मैंने वहां से राशन पानी उठाया, चावल दाल, जो भी था, सब उठाया, और जो लंबी-लंबी लाइन लगी थी, लंगर लगावाथा, मैंने उनको जाकर दे दिया, मैंने वैसे तो हमारे पास कुछ भी नहीं है, हेल्प करने के लिए, गरीबों की सेवा जाया, क्यों ना मैं यह सब इनको बाढ़ दू, जो खाना बना के गरीबों को बाढ़ रहे हैं, दुकान में आटा तो नहीं था, चावल, दाल, साबुन, बहुत कुछ था, और दूसरा समान भी था, बेसन वगरा, बहुत कुछ था, जो जो जरनल स्टोर में होता है, सब मेरी दुकान खुली हुई थी पहले, लोगडाउं से पहले, तो मेरे पास कुछ सेविंग थी, मैंने थोड़ा सा आटा लिया, और वहां पर दान कर दिया, मुझे ऐसा लगता था, कि यह गरीब, तो बीचारे लंबी-लंबी धूप में, लंबी-लंबी लाइन में खाना के कि लिए खड़े हुएं, और हम जैसे लोग बाल कोनी में खड़े हो करी, सिर्फ देखी सकते हैं, लोग तो बहुत बड़े आदमी नहीं हैं, जो मैं यह देखती थी, जो बहुत बड़े पैसे वाले हैं, वह सिरफ तमासा देखती थे, उनके मन में यह कभी नहीं आता था, हम भी थोड़ी हेल्प करें, मुझे इतना दुख होता, मैं सोचती थी, भगवान मेरे को दे, मैं इनके हेल्प करूँ, आप यह ना सोचें कि मैं यह वीडियो बना रही, इसलिए यह बोली हूँ, लेकि सच में मेरे दिल में गरीबों के लिए बहुत दया भाब ना, मैं सो सपीन, सब्सक्राणा, मैं सबसे के लिए, वेलसरी इनले, इसलिए बत्यव बगवान की खंका सब्सक्राणा होतोंगे, फिर उन्होंने क्या किए पिए हो से सधवाल लिये पैसे और घ्रएऑरी लगाना शुरू कर दिया। जब लोगनां कर दों, पैसरी बहुत परिश Allen है। जब उन्होंने नीचे रेड़ी लगाई सबजी और पनपूर बेचलर लोगों ना जाने किती तरह-तरह की बाते करने लगे फिर एक दिन मैं वहां पर बालकोनी में खड़े को सुन रही थी मैंने बोला क्या हुआ पैसे क्यों बोल रही हो तो वह मुझसे उलच पड़े मैंने करता है तब तुम आप बोलते हो यह कोई गलत काम करता है उसको भी बोलते हो तो आखिर इंसान जाये तो जाये कहां चोरी करता है तब भी आप लोग बोलते हो और गलत काम करता है मतों कुछ भी काम करें आपको उसी सा अब्जेक्शन है आप किसी की हेल्प करने से तो गए और उसकी निंदा करते हो, क्या हो गया, वह मेहनती तो करने हैं, पेट भनने के लिए कुछ मेहनत करनी तो जरूर यह वनना हुए, अपने बच्चेओं कैसे पालेंगे, ऐसे करके मेरे से उलच पड़ें, और मेरे से खुब लड़ाई हो उनकी, गली में बहुत सारे लोग रह आती, वह तो सिर्व अपना पैसा देखते हैं, कैसे उसको बचा के रखें, एक बात मैं सबसे पूछना चाहती हूं, दोस्तों, यदि हम अपने घर में खाना खा रहे हैं, पी रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, और हमारा पड़ोसी भूके बैठे हैं, और बच्चों के पास कि तक नहीं है, कि हमारे को चैन मिलेगा, नहीं मिलेगा, क्योंकि हम तो खाना खा रहे हैं, और पड़ोसी बच्चे भूख के बैठे हैं, परिशान हो रहे हैं, और उन्होंने ब्यास से पैसा लेके सब्जी और रेड़ी लगाई थी, फिर भी लोग उसे उनके बारे में ब बेटी की, कहते हैं, हमें महले में रहे हैं, तुम रेड़ी लगा रहे हो, हमारी भी तो बदनामी है, तुमारी बेटी से मैंने शादी किया, सब हमें बोलते हैं, तुमारे जो ससुराल वाले हैं, वे रेड़ी लगा रहे हैं, सबजी बेच रहे हैं, फलपुर बेच रहे है तो इसमें क्या गलत है ऐसे करके मैं जगरने लगता है अपने ससुराल में आके कि यदि तुम यह काम बंद नहीं करो है तो मैं तुम्हारी बेटी को तुम्हारे घर छोड़ के चला जाओंगा उनका दामान लडने तो आ गया एक बार भी यह नहीं सोचा कि मैं जो इसको बोल रहा हूं कि काम बंद कर दो मैं तुम्हारी बेटी को बढ़ना चोड़ जाओंगा उन्होंने एक बार भी नहीं सोचा नामाद नहीं यह दिए काम बंद कर देंगे तो खाएंगे कह से यह तो इतनी जदकी परवाय तो तुम देदो उनको पैसे खाने पीने के लिए जब तक लोकडाउन है जब तक तो दे सकते हो ना यदि तुम किसी को कुछ हेल्प नहीं कर सकते हो उनका काम बंद करवाने वाले तुम कौन हो तुम से अपनी बेटी की शादी कि एसलिए तुम धोस ज सुनती है उसकी मां के आंखों से आसूनी रुखते एक तरब उसकी शादी शुदा बेटी थी दूसरी तरब उसके घर में दो और बेटी और एक बेटा करती तो क्या करती वह सोच में पढ़ गई वह अपनी बेटी से कहती है मैं तेरे लिए सोचू या इन तीन बच्चों क के लिए तुम यह सोचो मैं कैसे छोड़ दू यह काम हम लोग नौन में भूख के मर जाएंगे ऐसे करके वह अपनी बेटी से कहने लगती है जब यह बात सुनती है तो उसकी बेटी कहते ठीक है ममी तुम काम मत छोड़ो मेरे भी समझ में आ गया है यदि तुम तुम लोग यह काम करगा मुझे यहां छोड़ के चलेंगे तुम महनत करओं मैं दूर मेरा पति मुझे चोड़ता तो छोड़ने दो यह उसी बात पर दपती रही तो हमेशा दबाएंगे मुझे ऐसे लड़की ने अपनी मा को जवाब दिया की ठीक है ममी अपना काम माच छोड़ो काम मुझे तुम से यही उमीर थी मुझे ऐसा लग रहा था तुम नहीं मानोगी अपने पती के लिए तुम मुझसे कहोगी काम छोड़ दो लेकिन मुझे तुम पर गरव है तुमने मेरे बच्चों के बारे में सोचा अपनी बेटी कहती है कि उसकी बेटी फिर से कहती है ममी मैं जाओंगी नहीं सुसुराल और वो उसकी बेटी वही देने लगती है जब उनकी बेटी कुछ दिन तक अपने मही के में रहती है तो कुछ दिन और उसका दमाद आता है और उनकी बेटी से कहता है चलो सुसुराल चलो उनकी बेटी कहती है मैं नहीं जाओंगी वैं कहता है क कर दोस्तों मुझे यह पहले से यह सब पता होता उन जीол तो मैं अपने दुकान का भयांगे दें लेगिन के पता चलता किस घर में क्या चल रहा हो जब तो कोई बर्ताता नहीं है कि स체 कि दिखता कि डेले लिगा रहे हैं यह फाले ज़वनल लगाते हैं तो मैं दुकान का समान सारा हूं कि इनके घर में खाने के लिए भी नहीं हुआ नहीं दो पिती बाने के लिए दोे में इसमें क्या गुना है मेहनत तो हर कोई करता है, कोई ओफिस में बैठके करता है, कोई कॉलीज में बैठके करता है, जो टीचर होते वो पढ़ाते है, हर कोई हर जगे मेहनत कर रहा है, कोई अपने दुकान में मेहनत कर रहा है, कौन नहीं मेहनत कर रहा है, और रेली लगाना क्या मेहनत का काम है, तो बड़ा नहीं होता चोड़ा में मृट शोटा कैसे मेरे बताने का मतलब is लिए कोई भी कि काम करे हम कोई अपने परिबार sean के लिए कुछी काम कर लिए तयार हो जाता है ना चोटा देखता ना बड़ा उनको तो और बहुत तारीफ करने चाहिए कि कितना अच्छा आद्मी है कितने अच्छी लेडी से अपने बच्चों के लिए रेड़ी लगाने के लिए तयार हो गई है और उसका पती यदि उसको जवाब ना देती उसक हाँ लड़की को करना चाहिए यह लड़की अपने से सराज में डबति ऐसे लबती रहे तो वह अपनी मन मने करते रहेंगे इसलिए मैं सबकोई किकाना हाँ किसी को किरें किसी को रोकने को ऐम करने बुरा incredible करने वाले उनकी तो हम एंवे और सारान करने चाहिए कितने अच् कर सकते किसी की बस मैं यह कहना चाहती है सबसे मेरी यह कहानी है कहानी क्या मेरी lockdown के experience है बस मैं मिलती है अगले वीडियो में लेकर उससे पहले झाल झाल